ये जो प्रेडेटर का आपको जो पावर सेंस करके एक एप्लीकेशन होगा, एक तो उससे चालू कर सकते हैं या फिर यहाँ पे ये प्रेडेटर का एक बटन होगा। ये पावर सेंस का बटन है जो ऑलमोस्ट हर प्रेडेटर के इसमें laptop में आपको मिल जाएगा। ये TRITON 300 है जो मैंने नया लिया, आप यहाँ पे देख सकते हैं PREDATOR TRITON 300। तो हम एक तो ये बटन से चालू कर सकते हैं या फिर ये यहाँ पे टास्क बार पे पिंड होगा। तो ये प्रेडेटर सेंस करके एक एप्लीकेशन है जो ऑफिशियल प्रेडेटर का एप्लीकेशन है। तो आपको यहाँ पे सेकंड इस पे लाइटनिंग करके दिखता होगा। तो आप इस पे दबाने के बाद आपको यहाँ पे दो ऑप्शन दिखेंगे, स्टैटिक या डायनामिक। तो पहले हम स्टैटिक देखेंगे। स्टैटिक में होता ये है कि आप अब जोन वाइज ऑन कर सकते हैं कलर। अभी मैं आपको ये लाइट बंद करके दिखाता हूँ, इसका कलर लाइट ऑन रहेगा तो आपको दिखेगा नहीं अच्छे से। तो ये अभी ब्लू लाइट जो स्टार्टिंग का ब्लू लाइट है, आप देख सकते हैं कितना प्योर प्योर एलईडी टाइप है इसका कीबोर्ड। प्योर गेमिंग के लिए सूट करता है ये। तो अभी हम इसके कलर भी बदल सकते चाहिए तो जैसे अभी हम इसका रेड कर सकते, कंप्लीट रेड कर सकते। तो ये कंप्लीट रेड हो गया इसका कलर, एकदम प्योर एलईडी का RGB keyboard है इसका। कुछ भी मतलब इसमें ऐसे ब्राइटनेस का कुछ ऐसे मतलब इशू इशू कुछ भी नहीं है कि एकदम प्योर एलईडी है। चाहिए तो हम जोन के कलर भी बदल सकते हैं, जैसे इसका भी ऑरेंज किया है, इसका डार्क ब्लू, इसका हम पर्पल कर देते थे। तो अब ये मल्टी कलर टाइप दिख रहा है जो गेमिंग के लिए एकदम परफेक्ट सेटअप टाइप दिखता है। चाहिए तो आप ऐसे रख सकते हैं, वरना सिंपल एक कलर रख सकते हैं, जैसे अभी मैंने ब्लू रखा है। तो ये हो गया हम मैन्युअली जो सेटअप कर सकते हैं हमारा कीबोर्ड। अभी सेकंड ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखेगा डायनामिक करके। अगर आपने डायनामिक पे क्लिक किया तो यहाँ पे आपको और भी दूसरे दूसरे मतलब ऑप्शन दिखेंगे, जैसे कि ब्रीदिंग, वेव, जूम, शिफ्टिंग और नियॉन। ये पांच ऑप्शन अवेलेबल होते हैं। तो ब्रीदिंग में फर्स्ट में क्या होता है, लाइट ऑटोमेटिक ऑन ऑफ होता है। आप उसमें वापस कलर चूज़ कर सकते हैं अपना, purple, dark blue, green, etcetera etcetera. Shifting में होता है कि एक एक मतलब एक एक जोन लाइटिंग होता है, बंद होता है, फिर नेक्स्ट जोन होता है। जैसे डेकोरेशन में आपने देखा होगा एलईडी डेकोरेशन में सेम वैसे ही इसमें भी आप कलर चेंज कर सकते हैं, जैसे ब्लू, ऑरेंज, ग्रीन, जो भी आपको चाहिए। नेक्स्ट आता है नियॉन। नियॉन में ये है कि एक एक कलर थोड़े थोड़े टाइम के लिए आता रहेगा। आप चाहिए तो स्पीड बढ़ा सकते, स्पीड बढ़ा दिया तो रैपिड मूवमेंट रहेगा कलर्स का। या उसके बाद जूम आता है, जूम में क्या होएगा, सेम वैसे ही ये पहले दो जोन में आ, कलर चालू होएँगे, बाद में एक एक जोन में चालू होगा। इस पर आप वापस कलर बदल सकते हैं। और वेव आता है नेक्स्ट, ये सबसे बेस्ट है जिसमें आपका कीबोर्ड है वो ऑटोमेटिकली कलर चेंज होता रहेगा विदाउट, मतलब आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। हर एक जोन लाइटेड रहेगा और कलर चेंज होता रहेगा। आप इसमें वापस स्पीड बढ़ा सकते हैं, जैसे ये अभी मैंने स्पीड मैक्स रखा है, यहाँ पे स्पीड का ऑप्शन है, ये स्पीड मैक्स रखा है, या फिर एकदम स्लो भी कर सकते हैं, जैसी आपकी मर्ज़ी। स्लो किया तो आपको दिखता रहेगा यहाँ से एकदम कलर चेंज हो रहा है, ग्रीन यहाँ पे पहुँचा, अभी ग्रीन यहाँ पे है, यहाँ पे फिर एंड होगा और वापस यहाँ से चालू होगा वो कलर। आप चाहिए तो डायरेक्शन भी चेंज कर सकते हैं, अपोजिट मतलब यहाँ से यहाँ, या फिर डायरेक्शन अगर ऐसे रखा तो यहाँ से यहाँ जाएगा वो कलर। तो ये था RGB keyboard का। आप ब्राइटनेस भी बदल सकते चाहिए तो। जो कीबोर्ड का जो ब्राइटनेस है ये एकदम कम है, मतलब इनफैक्ट ख़त्म ही है, मतलब ये कुछ भी नहीं है, या फिर थोड़ा रख सकते हैं। पर अगर आपको प्योर गेमिंग करना है तो मैं रेकमेंड फुल पे करूँगा, क्योंकि फुल पे एकदम प्योर गेमिंग माहौल बनता है इससे। तो ये था RGB keyboard lighting का predator Triton 300 i seven ten generation का। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, नए हैं तो सब्सक्राइब करो, और मिलता हूँ मैं आपको एक नई वीडियो में, एक नए ट्यूटोरियल या फिर गेमिंग कुछ भी हम अभी मल्टीटास्किंग कर सकते हैं laptop में। तो मिलते हैं हम एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।